हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। पंजाब के अंतर्गत महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा यहां पर नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें 5714 पदों पर भर्तियां की जाएंगी। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा यहां पर भर्ती की जा रही है, जिसमें 5714 पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की 1016 पदों पर भर्ती की जाएगी। मिनी आंगनबाड़ी वर्कर के लिए एक सौ उनतीस पदों पर भर्ती की जाएगी। वहीं आंगनबाड़ी हेल्पर के लिए चार हज़ार पाँच सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती की जाएगी। टोटल अगर भर्ती के बारे में बात करें तो पाँच हज़ार सात सौ चौदह पदों पर भर्तियां की जाएंगी। वहीं बात करें क्वालिफिकेशन के लिए तो जो भी अभ्यर्थी कक्षा आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास हैं वे जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। केवल महिला अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वहीं बात करें आवेदन शुल्क के बारे में तो जनरल वालों के लिए एक हज़ार रुपये का शुल्क रखा गया है। एस सी, बी सी और ई डब्ल्यू एस वालों के लिए जो है दो सौ पचास रुपये का शुल्क यहाँ पर रखा गया है। वहीं ई एम एस के लिए जो है ढाई सौ रुपये का शुल्क रखा गया है और साथ ही साथ दिव्यांग के लिए जो है पाँच सौ रुपये का आवेदन शुल्क रखा गया है। इस भर्ती प्रक्रिया में अठारह से लेकर के सत्ताईस वर्ष के महिला अभ्यर्थी आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। आवेदन करने की जो शुरुआती तारीख सत्रह फरवरी है, आवेदन आप सत्रह फरवरी से जो है इसके लिए कर पाएंगे। नौ मार्च तक की जो है अंतिम तिथि यहाँ पर बताई गई है। साथ ही साथ बता दें आवेदन पत्र भरने के लिए जो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक दी गई है, जो कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर आप टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। वहीं बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो मेरिट के आधार पर जो है यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। छः हज़ार छः सौ रुपये से लेकर के तीस हज़ार रुपये तक की जो है आपको मासिक वेतन देखने को मिलेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से इसके लिए विस्तृत जानकारी ले सकते हैं।